नमस्कार, HS BIHAR देख रहे हैं आप, मेरा नाम उदीप तारन है। डिजिटल इंडिया है, डिजिटल युग है, बैंक के एटीएम से लेकर ईवीएम मशीन तक डिजिटल हो चुका है। पर इसके बीच भी कई मामले सामने आते हैं जहां धांधली हो जाती है और खासकर अगर हम मतदान की बात करें, चुनाव की बात करें तो ईवीएम को लेकर भी फर्जी वोटिंग के कई मामले सामने आते हैं। यदि आम रूप से देखा गया है कि जो चुनाव होते हैं, जब से ईवीएम का प्रयोग भारत में शुरू हो गया, उसके बावजूद कितने लोग ऐसे होते हैं जो दोबारा जाकर, तिबारा जाकर वोट डाल आते हैं। तो आखिरकार इसका रास्ता कैसे निकलेगा? इसका रास्ता जो है वो बिहार के अररिया से निकला है। जी हां, आपको बताएं कि 2019 का जो लोकसभा चुनाव हुआ था उसमें अररिया के जो एसपी थे, जिनका नाम धूरत स्याली सांवला राम है, उन्होंने इसका रास्ता निकाला था। बिहार का अररिया जिला बहुत संवेदनशील क्षेत्र है, वहां पर कई बार हिंसक घटनाएं देखी गई हैं, खासकर चुनाव के समय पर। इस जो मेथड निकाला गया था, जो एक नया प्रयोग भी था चुनाव के समय किसी भी जिले के एसपी के द्वारा, यह बहुत सक्सेसफुल रहा और ना सिर्फ फर्जी वोटिंग में कमी आई थी बल्कि तीन दर्जन से ज़्यादा ऐसे लोग गिरफ्तार हुए थे इस मामले में जो दोबारा या तिबारा वोट डालने के लिए लाइन में लगे हुए थे, उन पर अभी तक मुकदमा चल रहा है। तो आखिरकार क्या है वो प्रक्रिया जिसके तहत वोटिंग में फर्जी वोटिंग रोकी जा सकती है? आपको बताएं कि स्याली ने स्वच्छ मतदान के लिए अपना एक अलग एसओपी यानी कि मानक संचालक प्रक्रिया बनाया था। तीन चरणों में पुलिस कर्मियों का को प्रशिक्षण भी दिया गया था और कुल 755 पुलिस कर्मियों को प्रशिक्षित किया गया था, जिसमें 133 एएसआई थे, 111 सब इंस्पेक्टर थे और 13 इंस्पेक्टर इसमें शामिल थे। इनके इनके अलावा अगर और पुलिसकर्मियों की बात करें तो कांस्टेबल और हेड कांस्टेबल भी इस पूरे प्रक्रिया में शामिल थे। इसमें एक्चुअली होता क्या है कि जो लोग लाइन में लगे होते हैं उन पर विशेष नजर बनाए रहते हैं पुलिसकर्मी। हर मतदाता का चेकिंग होता है जो वो लाइन में लगा होता है और खासकर जो एक निशान लगाया जाता है उनके उंगली के ऊपर, उसे बहुत जल्दी ही वो नेल पेंट से साफ कर दिया जाता है। तो पुलिस कर्मी जो होते हैं वो लाइन में लगे रहते हैं और दिन भर चाहे बारिश हो या धूप, वहां पर हर एक व्यक्ति की जांच की जाती है। साथ ही साथ आपको बताएं कि वैसी महिलाएं, खासकर अगर हम मुस्लिम तबके की बात करें तो वो बुरके में आती हैं, तो उनके लिए वहां पर फीमेल कांस्टेबल की नियुक्ति भी की जाती है जो लगातार उन पर नजर बनाए रखती है। इतना ही नहीं, अगर कोई व्यक्ति संदिग्ध होता है या किसी पुलिस वाले को उस पर शक होता है तो उसका पूरा डिटेल्स उससे मांगा जाता है, उसका आधार कार्ड से लेकर पैन कार्ड और फिर उसे मिलाया जाता है, उसका एड्रेस पूछा जाता है। उसके घर तक भी अररिया जिला में पिछली दफा जो 2019 का चुनाव हुआ था उसमें कई पुलिसकर्मी गए थे और इसी मामले में लगभग तीन दर्जन से अधिक लोग की गिरफ्तारी भी हुई थी और फर्जी वोटिंग में काफी ज्यादा कमी आई थी।
तो यह प्रयोग किया गया था एसपी धूरत स्याली सांवला राम के द्वारा, जो उस समय के तत्कालीन एसपी थे अररिया जिला के। तो इस प्रयोग के बाद चुनाव आयोग ने भी इसकी बहुत प्रशंसा की थी, बिहार सरकार के द्वारा भी इसकी प्रशंसा की गई थी और यह बात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तक भी पहुंची थी। बिहार में चुनाव होने जा रहा है, इस साल अपने निर्धारित समय पर ही चुनाव होगा। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने गाइडलाइंस जारी कर दिया है और साफ कर दिया है। तो ऐसे स्थिति में चुनाव की जो तैयारियां हैं, जो पूरी प्रक्रिया है, वो काफ़ी तेजी से आगे बढ़ रही है। और उसी क्रम में जो यह मॉडल है जो अपनाया गया था अररिया के एसपी के द्वारा, वो पूरे बिहार में इस बार लागू करने की बात भी की जा रही है। और सिर्फ बिहार ही नहीं, अगर यह सक्सेसफुल होता है, क्योंकि पूर्व में हो भी चुका है, तो बिहार के बाद जो बंगाल में चुनाव है और देश के जो तमाम राज्य में चुनाव होंगे या फिर 2024 का लोकसभा चुनाव हो, तो वहां पर पुलिस को यह जिम्मा दिया जाएगा। और खासकर अगर हम एसपी की बात करें हर जिले में, तो एसपी का ये दायित्व होगा कि वो एक टीम बनाए और कई दर्जन टीम बनती है एक जिले में, जो हर एक बूथ पर जाकर, जहां भी वोटिंग होता है वहां पर जाकर इसका निरीक्षण कर सकती है और फर्जी वोटिंग पर इससे जरूर ही रोक लगाया जा सकता है। तो बिहार ने फिर से एक बार रास्ता दिया है, एक रास्ता दिखाया है पूरे देश को। यह मॉडल 2019 के विधानसभा चुनाव में, माफ कीजिएगा 2020 के विधानसभा चुनाव में लागू होने जा रहा है। आप बने रहिएगा HS BIHAR के साथ, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अगर आप Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक और शेयर करिएगा और ये वीडियो को भी शेयर करिएगा। धन्यवाद।